Hello everyone, I am Ramesh Nishad and I welcome you all on behalf of Abhipsa and Abhipsa team. जैसा कि हमने लास्ट वीडियो लेक्चर में देखा था BLUE PRINT के बारे में, आज हम जानने वाले हैं स्ट्रेटजी के बारे में। आपने देखा होगा जितने भी युद्ध हुआ करते थे पहले राजा महाराजा के ज़माने में, तो जितने भी राजा हुआ करते थे वो चतुरंगिनी सेना रखते थे, जिसमें हाथी, घोड़ा, पैदल, ऊंट, ये सारे चीज़ें वो रखा करते थे। लेकिन उनको युद्ध जीतने के लिए एक चीज़ की आवश्यकता होती थी, वो होती थी एक स्ट्रैटेजी की, एक रणनीति की, एक योजना की। वैसे ही बच्चों, आपके लिए ये जो परीक्षा है, ये एग्ज़ाम है, ये भी किसी युद्ध से कम नहीं है, क्योंकि इस एग्ज़ाम में हजारों लाखों बच्चे हैं और जिनको आपको पीछे छोड़ना है। आपको हजारों लाखों के बीच में एक सूर्य की तरह, सूर्य की तरह आपको क्या करना है, चमकना है। तो इसके लिए आपको एक योजना की आवश्यकता होगी, एक स्ट्रैटेजी की आवश्यकता होगी। तो मैं आपके लिए लेकर आया हूं एक ऐसी स्ट्रेटजी जिसके द्वारा आप अपने गोल तक पहुंच सकते हैं। तो आपका गोल होना चाहिए कि आप इन हजारों लाखों करोड़ों बच्चों से आप आगे आए, आपका नाम चले, आपकी फैमिली, आपके गांव, आपके स्कूल का नाम आगे हो। तो इसीलिए आपको एक स्ट्रैटेजी की आवश्यकता होगी और आप मैं, आज मैं आपको उसी स्ट्रैटेजी के बारे में बताने वाला हूं कि आप कैसे और किस तरह से Preparation करेंगे और हम कैसे और किस तरह से आपका, आपके साथ हैं और किन-किन चीज़ों को हम आपको प्रोवाइड करने वाले हैं इस एग्ज़ाम में। तो आज हम कक्षा 10वीं के English सब्जेक्ट के बारे में चर्चा कर रहे हैं, जिसमें हम एक ऐसी स्ट्रेटजी बनाएंगे जिसके द्वारा आप टॉपर बन सकते हैं, आप इस युद्ध को जीत सकते हैं, यानी एग्जाम रूपी युद्ध आपको जीतनी है। सो इसके लिए आपको क्या करना होगा, इसके लिए आपको जागना होगा और आपको हमारे साथ चलना होगा ताकि हम आपको उस मुकाम पर ले जा सके। नाउ आपका जो लक्ष्य है वो क्या है? आपका जो लक्ष्य है वो है 75 में से आपको 75 नंबर लेकर के आने हैं। तो इसके लिए हम एक रणनीति तैयार करते हैं और जिसके द्वारा हम देखेंगे कि कैसे हम 75 में से 75 नंबर लेकर के आ सकते हैं। सो नाउ लेट्स सी, आपके जो क्वेश्चंस रहेंगे, क्वेश्चन पेपर आपको दिए जाएंगे, 3 घंटे का समय रहेगा। अब आपको कैसे योजना बनानी है, सबसे पहले आपके दिमाग में क्या होना चाहिए? तो सबसे पहले आपके दिमाग में यही होना चाहिए कि इतने सारे क्वेश्चंस हैं, इन क्वेश्चंस में हमें कौन से सवाल बहुत अच्छे से आते हैं, यानी किसको हम बहुत कम समय में बना सकते हैं, किसको हम बहुत अच्छे से बना सकते हैं। तो सबसे आसान आपको क्या लगता है उसी को आप सबसे पहले सॉल्व करिए, क्योंकि इससे आप क्या पाएंगे कि आपका जो तनाव होगा वो कम होगा और आप समय के साथ बहुत जल्दी से चलेंगे। तो आपको जो सबसे आसान लगने वाला है वो ये है, जैसे कि क्वेश्चन आपका इस तरह से आएगा तो ये सबसे आसान क्वेश्चन है।
ये वोकेबलरी से आता है और ये आपके लेसन से रिलेटेड होता है, यानी आपके प्रोज से रिलेटेड होता है, जिसमें ऐसा क्वेश्चन दिया रहेगा चूज द करेक्ट अल्टरनेटिव्स, और ये सेक्शन ए है। ऐसे ही आपको पाँच क्वेश्चंस दिए जाएँगे, जिसमें से आपको एक क्वेश्चंस आपको जो चार ऑप्शंस है उनमें से एक ऑप्शन को आपको सिलेक्ट करना होता है। तो ये आपको कैसे और किस तरह से लिखना है तो मैं एक बार बता देता हूँ कि ये जैसे आपका क्वेश्चन नंबर वन है तो आप बीचों बीच ऐसे लिख सकते हैं आंसर नंबर वन, और वन का क्या है, ये सेक्शन ए है, तो यहाँ पे हम ए लिख देते हैं और इस तरह से हम क्या कर देते हैं, हाईलाइट कर देते हैं। अब इसके बाद हमारा जो क्वेश्चन है, ये जो फर्स्ट है, तो ऐसे ही आपके पाँच क्वेश्चन आएँगे, वन टू थ्री फोर करके फाइव क्वेश्चंस आएँगे। तो फर्स्ट का जो आंसर है हमारा क्या है, नॉट कॉन्फिडेंट है। तो आप क्वेश्चन को पूरा लिख करके टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, आप सीधा डायरेक्ट क्या लिखेंगे, हमारा फर्स्ट का क्या है, आंसर बी है, और बी में क्या है, नॉट कॉन्फिडेंट, तो यहाँ पे हम लिख देंगे नॉट कॉन्फिडेंट इस तरह से। वैसे ही आप सेकेंड का, थर्ड का, फोर्थ का, फिफ्थ का ऐसे ही लिखेंगे। टाइम वेस्ट हमें नहीं करना है, समय के साथ चलना है, और ये पाँच क्वेश्चंस को लिखने में आपको ज्यादा वक्त नहीं लगेगा। नेक्स्ट हम देख सकते हैं ऐसा जो सेक्शन बी आएगा, जिसमें क्वेश्चन नंबर वन का सेक्शन बी है, इसमें आपको ब्लैंक फिल करना है, तो आपको पूरा क्वेश्चंस नहीं बनाना है, ये ग्रामर पार्ट का है। और ग्रामर में क्या-क्या चीजें आएँगी, ग्रामर में आर्टिकल्स, क्वेश्चन टैग, और इसके अलावा क्या है, डिटर्मिनर्स हो गया, क्वेश्चन टैग है, और डिटर्मिनर्स के अंतर्गत ही आता है आर्टिकल्स। इसके अलावा जो प्रेपोजिशन है, कंजंक्शन है, और जो और टेंस से रिलेटेड जो क्वेश्चंस है वो आ सकते हैं। तो आपको इसमें क्या करना है, इसमें आपको पूरा पूरा नहीं लिखना है। जैसे कि इसमें क्या आएगा, Sanskrit is a difficult language, तो अ आएगा, तो आप वैसे ही लिखेंगे जैसे मैंने आपको शुरू में बताया था। तो आपका आंसर जो क्या है वो अ है, तो यहाँ पे आप सीधा डायरेक्ट लिख सकते हैं कि फर्स्ट का क्या आया है, ए, तो यहाँ पे ए। वैसे ही सेकंड का क्या आएगा, ऐसे आपको बनाने हैं। पूरा पूरा आपको लिख करके टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। हाँ, यदि आपके पास समय है तो आप पूरा कंप्लीट लिख भी सकते हैं। Now let's see the next question. Next हमारा इस तरह से आएगा और ये है सेक्शन सी, ये भी पाँच क्वेश्चंस है। अब इसमें आपको क्या करना है, आपको इसमें क्या करना है, मैच करना है। तो जो पहला है शी लिव्स इन गोवा, तो इसका जो आंसर है, इसका आंसर क्या है, इसका जो आंसर है वो है before she shifted to Delhi. तो ऐसा आप जो है क्रॉस वगैरह करके नहीं करेंगे। यदि इसका आंसर ये वाला है तो आप क्या करेंगे कि इसको इसके जस्ट सामने लिखेंगे, ठीक है। तो इस तरह से आप टाइम वेस्ट नहीं करेंगे और ऐसे ही आपको लिखना है। तो ये आपके जस्ट इसके सीधे में आएगा, इसका आंसर जो रहेगा वो इसके सीधे में लिखेंगे। सो इस तरह से हम जो है पंद्रह नंबर के क्वेश्चंस ऐसे ही बना लिए। और ये जो क्वेश्चंस है ये टेंस के अकॉर्डिंग है। किसके अकॉर्डिंग है? टेंस के अकॉर्डिंग।
अब इसके बाद हमें क्या देखने हैं, इसके बाद हम स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग आर्टिकल को एकदम डिटेल से समझेंगे, क्वेश्चन टैग को एकदम डिटेल से समझेंगे, क्योंकि ये ज़्यादा कठिन नहीं है, बहुत ही आसान है और आपके पास टाइम भी ज़्यादा नहीं है क्योंकि आपके एग्जाम जस्ट आने ही वाले हैं। तो इन चीज़ों को हम देखेंगे। उसके बाद हम देखेंगे क्वेश्चन आंसर्स। क्वेश्चन आंसर्स आपके प्रोज से आएंगे और उसके अलावा पोइट्री से। तो प्रोज से आपके 12 नंबर के आएंगे और पोइट्री से आपके 10 नंबर के आएंगे, जिसमें से हम प्रीवियस ईयर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे बहुत ही शानदार तरीके से, जिसको आप भूलेंगे ही नहीं, क्योंकि आपको रटना नहीं है, आपको समझ करके जाना है और बहुत अच्छे से लिखना है। इसके बाद हम देखेंगे डू एज डायरेक्टेड, यानी कि ग्रामर। ग्रामर से आएंगे आपके 5 नंबर के, यानी कि जैसा कि हमने अभी जस्ट देखा था इसमें, अ, जो ग्रामर है, यही जो ग्रामर है इन्हीं से रिलेटेड और भी ग्रामर आते हैं जो कि डू एज डायरेक्टेड करके आते हैं 5 नंबर के, जिसमें narration, voice, question tag, articles, clause, tense, इन सारी चीज़ों से रिकॉर्ड, अ, रि-, अ, रिलेटेड ये जो क्वेश्चंस है वो आते हैं। तो इसको हम अलग से अच्छे से देखेंगे, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को, सारे क्वेश्चंस को अच्छे से देखेंगे। इसके बाद हम देखेंगे नोटिस राइटिंग। नोटिस राइटिंग के लिए हम सेपरेट वीडियोस बनाएंगे कि इसका फॉर्मेट कैसा होगा, किस तरह से होगा, ताकि आपको पूरे के पूरे नंबर मिले, 4 में से 4 नंबर मिले। उसके बाद हम देखेंगे seen passage. Seen passage it means पठित गद्यांश, जिन्हें हमने लेसन में पढ़ा हुआ है, लेसन का कोई ना कोई एक पार्ट दिया रहेगा जिसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन आते हैं। तो ये 5 नंबर के रहेंगे जिसको आपको आसानी से समझ में आ जाएगी। और आप इसके लिए क्या करेंगे कि जितनी भी लेसन्स है उन लेसन्स के आपको समरी आनी चाहिए, चाहे प्रोज का हो चाहे पोइट्री का हो। तो ये है सीन पैसेज। उसके बाद अनसीन पैसेज आपका आने वाला है 8 नंबर का। तो अनसीन पैसेज आपको कैसे बनाना है, किस तरह से बनाना है, इसके लिए हम एकदम सेपरेट वीडियोस देंगे जिसमें आप बहुत अच्छे से अनसीन पैसेज को बना सकते हैं, क्योंकि अनसीन पैसेज के लिए आपको अलग से कोई वर्क करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको पता होना चाहिए कि अनसीन पैसेज के आंसर्स कैसे दिए जाते हैं। इसके बाद हम देखेंगे ईमेल लेटर या फिर एप्लीकेशन राइटिंग, ये कैसे और किस तरह से आते हैं, प्रीवियस ईयर में कौन-कौन से लेटर एप्लीकेशन आए हुए थे और किनके आने की संभावना है। तो इसके फॉर्मेट कैसे होने चाहिए जिसमें आप बिना रटे बिना याद किए आप कैसे लिख सकते हैं। तो ये आपका लेटर एंड एप्लीकेशन रहेगा। इसमें जो मेन चीज़ होती है वो होती है फॉर्मेट को जानने की। तो फॉर्मेट कैसा होता है, किस तरह से लिखेंगे ताकि आपके ज़्यादा से ज़्यादा नंबर आए, तो इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे अलग से सेपरेट वीडियोज़ में। और ये है paragraph writing and summary. Paragraph writing या फिर समरी, ये आपका आने वाला है 4 नंबर का। तो ये कैसे लिखे जाते हैं, समरी क्या है, पैराग्राफ राइटिंग क्या है, इसके बारे में हम अच्छे से डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम देखेंगे एसे राइटिंग। एसे राइटिंग आपका आने वाला है 8 नंबर का। और एसे राइटिंग कैसे लिखे जाते हैं, कौन-कौन से, अ, टॉपिक लिखे जाने चाहिए, कैसे लिखे जाने चाहिए, इसके जो फॉर्मेट है वो कैसे होने चाहिए, इसके बारे में हम बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे।
बस आपको पता होना चाहिए कि जो भी हम पेपर सॉल्व कर रहे हैं, पेपर में हमें यही निर्णय लेना है कि इस पेपर में सबसे आसान, सबसे कम समय में लगने वाला क्वेश्चन कौन सा है, उसी को आप पहले सॉल्व करिए। फिर उसके बाद उस, अब उसके बाद जो नेक्स्ट होगा सबसे आसान उसको सॉल्व करेंगे, फिर नेक्स्ट सबसे आसान उसे सॉल्व करेंगे, फिर लास्ट में जो सबसे ज़्यादा टाइम लेने वाला है वो है एसे, क्योंकि एसे में 20 मिनट, 25 मिनट, 30 मिनट भी लग जाते हैं, जिसके लिए आप जो है इसे आप लास्ट में ही करिए, क्योंकि ये आप इसमें एक बार अच्छे से लग गए, इट मीन्स आप लिखते ही जाएंगे, लिखते ही जाएंगे, और आपको फॉर्मेट पता होना चाहिए। और ऐसे जब हम लिख रहे होते हैं तो हमें रूपरेखा पहले से ही लिख लेनी चाहिए, सिनोप्सिस पहले से लिख लेनी चाहिए। तो ये होता है ऐसे। और कौन-कौन से एसेस बार-बार रिपीट होते हैं, उन्हीं तीन चार एसेस को अच्छे से हमें प्रिपेयर करने हैं। सो ये यदि आपका हो गया, इस तरह से आपने स्ट्रेटेजी बना ली, और यदि आप हमारे साथ है तो आपका जो गोल है वो ज़्यादा दूर नहीं है। आप 75 आउट ऑफ 75 नंबर्स लेकर के आ सकते हैं। जी हाँ, आप लेकर के आ सकते हैं। और इसके लिए हमारी पूरी टीम है, जिसमें से दीपा वर्मा जी है जो कि कैरियर काउंसलर और डायरेक्टर भी हैं, जो सामाजिक विज्ञान और विज्ञान बहुत अच्छे से पढ़ाएंगी। और छाया प्रतिभा खिलवाड़, ये है jeev vigyan की टीचर है जो कि बहुत अच्छे से पढ़ाती है। और हिमांशु सोनी जी है जो गणित को बहुत मज़े के साथ पढ़ाते हैं। और अभिनव तोसांसु पांडे जी है जो कि भौतिक शास्त्र को बहुत ही बारीकी से चित्रों के माध्यम से बहुत अच्छे से समझाते हैं। और टकेश्वर साहू ये गणित के एक एक चीज़ को, एक एक फार्मूला को बहुत अच्छे से समझाते हैं। लोकेश विश्वकर्मा जी हैं जो कि rasaayan शास्त्र के टीचर हैं, ये rasaayan को बहुत अच्छे से, बहुत मज़े के साथ और ज़ोरदार तरीके से समझाते हैं। और हरीश साहू ये विज्ञान को बहुत अच्छे से समझाते हैं। तो हमारी टीम आपके साथ है और english के लिए तो मैं हूँ ही, तो इसलिए आप हमारे साथ बने रहिए। और हमारे साथ बने रहने के लिए आप हमारे जो प्ले प्ले स्टोर से हमारे ऐप को आप डाउनलोड कर सकते हैं और ढेर सारी चीज़ें, स्टडी मटेरियल्स आप प्राप्त कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप दिए गए नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं, आप हमारे वेबसाइट पे भी विजिट कर सकते हैं। और इस तरह से आप अभी से ही ठान लीजिए कि आपको टॉप में आना है, हजारों लाखों बच्चों के बीच में आपको बहुत आगे आना है। सो इसके लिए आपको भी तैयार होना होगा, आपको अपने मन में वो जज्बा, वो पावर लानी होगी, वो शक्ति लानी होगी कि हाँ मैं कर सकता हूँ, और आप बिल्कुल सफल हो सकते हैं और हम आपके साथ हैं। सो इसलिए आप हमारे साथ बने रहिए। अब मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।